दोस्तो दिवाली का सीजन जो है आने वाला है और इसमें जो है न को क्या होता है कि आपको जो है आपको जो है 120 रुपय बनाकर के दिखाने वाल और आपने ट्रेख पढ़ा है तो विडियो को लास तक जिरू देखेगा तो नमसकार दोस्तो तो मैं हुआकास और आप देख रहे हैं टेक्टो जहकास चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको जो है 6 माडिल का आपको स्वीच बोर्ड ले लेना है जैसे कि आप लोग देख पार है एक दो ती चार पांच है और इसको जो है पीछे से झो है एक्सटेंसं भी है मतरब इस औहुसको तोड़ करके पहले तम hengem क्या किया है एक धो तीन तीन सविच और तीन सॉकेट कर निया हुआ है लेकि पीछे से पिछे जो है यह 5 सुटेट कर सकते Hoş दो तीन चार पांच क्योंकि इसको हम तोड़के निकाल दखते हैं लेकिन मेरा जो यूज है अभी क्या है कि हमको क्यबल तीन ही सॉक्ट के ज़रुत है और अलग-अलग स्विच की तो अब इसके लिए यह हो गया और इसके लिए फिर आपको जो है तीन सॉक्ट चाहिए और है ईपगी में आ शुल्ट के छिख लगा रहPUार जाते हैं तो आप पांच भी लगा सकते लेकिन मुझे 2 की जरूरत है तो 3 मुझे सॉक्ट हो गया और हमको अलग-अलग सुचछा है तो हम विप्तीन स्विच ले लेते हैं जासा कि अब लोक कि देक पा रहे हैं 3-pin की जो है आप देख लिजिए कि जैसा मतलब आपको ज़रुत हो मेरे को 2-pin की ज़रुत था तो मैं ले लिया तो अब जो है इसका जो है अब वाइरिंग स्टार्ट करते हैं दोस्तों यहां पर जो है मैंने बोर्ड का फिटिंग कर लिया है स्वीच और सॉकेट का और यहां पर सबसे पहले आपको करना क्या है कि यहां पर जो नूट्रल है जो एन लिखा हुआ है यहां पर आप देख सकते हैं मतब यहां पर जो सॉकेट का जो यान है सारे यान को जो है जोड़ लेना है वायर ले करके वायर आपको नाप करके पूरा जो है कट करना है यह दिखे जो है मैंने पहला जोड़ दिया दूसरा जोड़ दिया और तीसरा ऐसे इस तरीके जो है आपको जोड़ लेना है और अब आपको जो स्वीच का नीचे वाला जो पॉईंट है और उसके बाद जो नीचे वाला टर्मिनल है और एक सॉकेट का जो भी पी बचा हुआ है। जैसे कापलक वीडियो में देपा रहे हैं। इसको इसको और इसको आपस में जोर देना है चोटे चोटे जो है वाएर लगेगा इस तरीके जैसे मैं पर आपको करना A कि दोस्तों थोड़ा कोई भी कोई जो पेच होता है ना थोड़ा खराब होता है इसके वाज़ाशे टाइम लग रहा है तो ऐसे आपको कनेक्शन करके जो है अब उसके बाद क्या करना है कि एक चोटा साओर वायर लेना है और जो तीनों स्वीच का जो टर्मिनल है उसको आपस में तीनों को कनेक्ट कर देना है तो सबसे पहले आपको वायर लेना है और नाप लेना है कि मतलब कितना वायर लग रहा है और उतना दूरी तक आपको छील लेना है तो इस तरीके आपको जोड़ देना है इसे देखिए मैं भी जोड़ लिया और तीसरा मेरा भी जोड़ना है क्योंकि तीसरे वाले में हमको ज तो इस वाले वायर को जो है आपिसमें जोड़ देंगे और वायर को लगाने पर आपको को तो अ कि आपको जोड़ करके उसको स्विश का जो टर्मिनल रहे हैं जो है आपको कनेक्ट कर देना है उसके साथ ही और उसके बाद एक जो और वायर बच रहा है उसको जो न्यूट्रल वालना जो पॉइंट था ना सॉकेट का उसमें जो है जोड़ लेना है आपको कि एक ब ..... दियां रखना jakie वायर जादाdade बड़ा नहीं हो जितना लगाना है और पूरा जो है बार चेक कर लेना है कि साथ सारी को अच्छे यह है कर लेना है तो यह हमारा दो ayam्power कम्तली हो गया अब आप एक बार को फिर से देख सकते हैं sorta कि तो मैंने पहले ऐसे ही रख करके जो है टेस्ट करना चाहूंगा और इसमें आपको प्लक कश लेना है कि तो हमारा प्लक जो फिनिस हो गया कि अब हम अपना एक और एक्स्टेंशन बोड लाते हैं उसमें प्लक को लगाते हैं अब हम बारी बारी से एक एक स्वाओक का टेस्टिंग करेंगे तो हमारे पास एक फोल्डर और बल्ब है कि अब फोल्डर है तो हम इसको लगा करके अब आउन करते हैं यह देखिए कि इसमें पूरी अच्छा त्रीके से काम कर रहा है कोई प्रावलम नहीं है अब हम जो है दूसरे का टेस्ट करते हैं दिन और तरड का जो हैँ तीशाए करते हैं दोस्तो इस प्रकार जो है बोड तयार हो गयी आपका तो दोस्तो आज की वीडिवे बस इतना यह दुरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए सेर कीजिए और हाँ यदि आप मेरे चल पेना है तो सब्सक्राइब कीजिए कि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आने वाला हूं तब तक लिए जैहिन बंदेवात्रम